बिहार कृषी विश्विध्याले अपने मीडिया सेंटर के माध्यम से कृषी परशिक्षन के क्षेतर में करने जा रहा है एक नया आगास। बिहार सरकार द्वारा विश्विद्याले को प्रदल ICT और मास मीडिया परियोजना के तहर संचालित इस अनोखे यंत्र से किसानों और विश्विद्याले के बीच की दूरी कम होगी आईए एक नजर डालते हैं कि यह यंत्र आखिर कैसे किसानों प्योगी साबित होगा जैसा कि हम सभी अवगत है कि विश्विद्याले अपने सभी 20 क्रिशी विज्ञान केंद्रों से उच स्तरिये वीडियो कॉन्फरेंसिंग से जुड़ा हुआ है और रोजाना विश्विद्याले से ही पैज्यानिक अपने सभी क्रिशिविज्ञान केंद्रों से जुड़े किसानों को परशिक्षन देते है लेकिन फिलहाल वीडियो कॉन्फरेंसिंग विश्विद्याले स्टूडियो से कृषिविज्यान केंदर के मीनी स्टूडियो तक ही सिमित है लेकिन अब इस अनोखे टीवी यू ब्रांड के यंदर से वीडियो कॉन्फरेंसिंग को खेतों और रिसर्च फार्म से भी जोड़ पाना संभव हो गया है किसानों को क्या होगा फाइदा वीडियो कॉन्फरेंसिंग से जुड़े सभी जीलों के किसान अब सिर्फ वार्तालाप ही नहीं कर सकेंगे बलकि उसी वक्त संबंधित खेत या रिसर्च प्लोट से लाइव डेमो भी देख सकेंगे किसी वी क्षेत्र या गाओं के पस्तलों में फाइले रोग या केड़े के परकोव को विश्विद्याले से ही रियल टाइम एनलाइसिस किया जा सकता है साथ ही अन्य जीलों के किसानों और विज्ञानिकों के साथ उस विशेय पर लाइव वार्तालाब किया जा सकता है निश्चिती यह यंद्र क्रिशी प्रशिक्षन के खेत्र में मील का पत्थर सावित होगा